प्रदान मंत्री राष्ट के गवरव शम्मानी नरेद मोधी जी पदार चुके हैं हम इस लोक्स बाद छेत्र की तरब से उनका स्वागत बंदन नंदन करते हैं आपके साथ हमारे प्रदेश के पूरुमक्वंत्री राष्टी उपाध्यक सम्मानी शिर्शी उराषिंजी चौहान उनका स्वागत बंदन नंदन करते हैं मंजपर उपस्ति सम्मानी सतीज उपाध्या जी राजें शुकला जी सम्मानी शुहाज भगत जी सभी का मंचा सी नतितियों का स्वागत करते हुए और अन्रोद करता हूँ कि एक महला से आप सभी स्वागत करें मैं सम्मानी स्री शुराशिंजी से निवेधन करता हूँ कि आप करके और हम सब को मार्ग दर्शन दे सम्मानी स्री शुराशिंजी चौहान जी बोलिया भारत माता की भारत माता की सीधी और विंध की जंता की सभा में आई बहनों भाईयों की और मेरे भांजे और भांजियों की मंच पर विराज मांग हम सब के आदर और सुर्द्धा के कैंदर आज पूरा देश जिनको अपने दिल में बिठाता है देश के दिल मधुप्रेश की जंता के दिल में भी बेही है 120 करोड जंता के हिर्दे के हार और भारत के मुकुटमनी आदर्नी प्रधार मंत्री स्रीमान नर्यंद्र मोदी जी बिंद की इस पवित्र धरा पर दोनों हाथ उठाके ताली बजाके अविनंदन कीजिये मोदी जी का स्वागत कीजिये मोदी जी का बंदन कीजिये मोदी जी का सरदें रिती जी यहांकि हमारी लोग प्रिये सानसत और आगे उमीदवार आदनी जनारदन जी, राजेंद्र सुकला जी, अजय प्रताब सिंग जी, सरदेंदु तिवारी जी, डाक्टर राजेश जी और हमारे संध्रन महामंत्री सुहाज जी, मंचाशीन सभी वरिष्ट का विधायक साथीगंड और सीधी के इस मैदान में उपस्थित, मेरी बहनों, मेरे भाईयो, बेटे-बेटियो, दौनों हाद जोल के आप सब को प्रणाम करता हूँ, आप सब को नमस्कार करता हूँ, चुनाओ गर्मी में हो रहे हैं, गर्मी रिकार्ड तोड रही है, और चुनाओ की गर्मी भी रिकार्ड तोड रही है, लेकिन अकेली गर्मी रिकार् गांधी और कांगरेज भी कई रिकार्ड तोड़ रहे हैं यह राहूल गांधी पहले कहते थे चोकिदार चोर है जब सुप्रीम कोर्ट ने बुलाया तो कहने लगे चोकिदार चोर नहीं है चोकिदार चोर नहीं है मैं माफी मांगता हूं माफी मांगता हूं ऐसी बात करते हैं कि आश्चेरी होता है जूट बोलने के सारे रिकार्ट तोड़ रहे हैं कितने जूट बोले मैं विंद वासियों को प्रणाम करता हूं सीधी की जनता को प्रणाम करता हूं अर्मानी पृधान मंत्री जी को बताना चाहता हूं ये विंद की जनता ने विधा जब तक हाथ पाउंच चलेंगे और साज चलेगी हम बिंद की जनता की सेवा करते रहेंगे बहनों और भाईयों सेवा करते रहेंगे। लेकिन कांग्रेस कितने जूट बोलेगी ये राहुल वाबा मदप्रेस की धर्ती पर आये थे और एक वचंदिया था किसान भाईयों इनने कहा था कांग्रेस की सरकार बनवाईये दस दिन के अंदर करजा माफ कर दूँगा दो लाग तक का करजा माफ दिन के बताते थे एक द दस दिन मैं करजा माफ नहीं किया तो ग्यारवे दिन मुख्यमंत्री को हटा दूँगा आज विंदवासियों मैं आप से पूच्छा चाहता हूं बताइए सब किसानों का करजा माफ हुआ अरे इतने जोर से बताओ कि दिली तकाबाद पहुचे करजा माफ हुआ कैसे और कमलनास मुबाइल मैसेज कर रहे हैं राम सिंग तेरा करजा माफ का आब दन मिला लेकिन आचार से लग गई इसलिए माफ नहीं किया बोट दे दो चुनाओ के बाद माफ कर देंगे कौन सच बोल रहे हैं तो बताओ करजा आए और तालीस जार करोल का साधरन बाद है जिन बैंकों से करजा लिया उनको पईसा दे दो करजा माफ हो जाएगा बैंकों को दिया तेरा सो करोल पईसा न देला और सीधी का मेला बेहिमानी कर रही है इस सरकार लोजबान वाब से कहता इन्हीं राहुल गांदी और कमल नाथ ने इनने कहता कि हमारी सरकार बनी तो चार हजार रुप्या बेरोजगारी बता देंगे बोलो कहता कि नहीं कहता किसी को मिला वेरोजगारी बता रोजगार देंगे चित्रकूट में मोबाइल बनाने की फैक्टरी खोल रहते अरे हमेट्री में तो खोली नहीं चित्रकूट में खोलोगे और रोजगार कौन से हमने पूछा मुख मंत्री जी से बताओ रोजगार क किये हमका बताईए तो कहले डोड चराओं बैंड बजाओं हमने का कल कहोगे बंदर नचाओं रीज पकड़ लाओं यह अजीव सरकार में बात के विस्टार में नहीं जाओंगा हम सब प्रधान मंत्री जी को सुनेंगे लेकिन आप से मैं पूछा जाता हूं बताओ इस कांग मंत्री स्रीमान नरेंद्र मोदी जी अद्वुत नेता एक नए भारत का हुदय मोदी जी के नेत्रत में हुड़ाएं एक बैवबसाली भारत एक गहरबसाली भारत एक संपन्न भारत एक समर्द भारत एक सक्तिसाली भारत उसका उदित करने वाले मोदी जी और दूसरी तरह मोदी जी कर मुकाबले कोई है क्या अरे कोई है क्या मुकाबले में कोई नहीं है और इसलिए विस्तार में जाऊंगा किवल एक बात कहके अपनी बात समाप्त करूँगा यहां के उम्मीदवार है कॉंग्रेस के जब मैं जना सिर्वाद यात्रा पे आया तो उन्हें मेरे रत पे पत्थर फिकवाए परिणाम यह हुआ फिकवाए थे की नहीं और परिणाम यह हुआ कि सरदेंदुति वारियां बेठें उनको हरा दिया और हरा के उनको सबक सिखा दिया मैंने सोचा कि अब अकल ठिकलाने आ गई होगी लेकिन अभी भी नहीं आई बेहन रीदी पाधक पे जिस तरह से उन्होंने कमेंड किये भारत की नारी का उन्होंने अपमान किया है गंगा गीता गायत्री है नारियां सीता सत्या सावित्री है नारियां दुर्गा लक्ष्मी सरस्वत्य है नारियां जैसी टिपड़ी बेहन रीदी पाधक पे की बोलो आप स्विकार करोगे जाओ सेहन करोगे जाओ और इसलिए मैं आप से अपील करता हूँ मोदी जी को पुर्धान मंत्री बनाने के लिए और कांग्रेश जूटी कांग्रेश को सवक सिखाने के लिए भारती जनता पारिटी को जिताए जनारदन जी रीवा से और रीती बेहन सीधी से दोनों को आपका प्यार और आसिरवा दीजिए आपका एगवाट मोदी जी को पुर्धान मंत्री बनाएगा तो दूसरी तरफ जूटी कमलनास सरकार जिसने प्रदेश को तवाह और बरबाद कर दिया आकंट बृष्टाचार में डूबी हुई जब इंकम टेक्स ने छापा मारा तो नोटों की थपियां पे नोट बरामत हुए पता है कि नहीं जुद्य इनको सबक सिखाएए आईये मेरे दैनाव भाईयों कमल के फूल की बटन दबाये रीती और रहीं जनार्दन मिस्तराजी को बुर्धाजी को बिनाएगे हु और प्र flavour Lynn के संकल्प ले क्यान्पार्टि को जिताएंगे और मोदी जी को प्रधान मंत्री बनाएंगे ये संकल्प लाने के लिए मेरे साथ दौनों हाथ उपर उठाके दौनों मुठी बांध के भारत माता की जब बोल के भारती जन्ता पार्ट को जिताने का संकल्प ले तो उठाईए दौनों हाथ बाढ़े दोनों मुठी और वोलिय भारत माता की भारत माता की भारत माता की भाहत भाहत धन्यवाद प्रडाम नमस्कार आप आप लोगों का आप लोगों की जो इक्षाती और तत्काल पूरी हो जा रही सम्भानी हमरे नरेंद्र मोधी जी प्रदान मंत्री जी का उद्वोधन आपके सामने हो इसके पहले मैं जाता चाहता हूं कि आप सब जो है उनको खुद बुलाएं माधी, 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 माधी अपना पंचने का प्रणाम नमस्कार करिधैन वीर शहिदन कैर पुन्य भुमी सीधीम पधारने सबय बाई बहनी का राम राम नए भारत के निर्मान के लिए मद्ध प्रदेश के इस उत्सा को मैं विशेश रुप से नमन करता हूँ सीधी रिवा सहडोल सहीद पूरे मद्ध प्रदेश ने पांच वर्ष पहले दिल्ली में इस सेवक को मजबूत किया था 2014 में तीस साल के बाद तीन दसक के बाद दिल्ली में पूर्ण बहुमत के साथ केंद्र में सरकार बनी थी और उसमें मद्ध प्रदेश का बहुत बड़ा योगदान रहा है आज जब मैं आपके बीच आया हूँ तो ये कह सकता हूँ पूरी निष्टाव और इमानदरी के साथ आपने मुझे पे जो बरोसा रखा था मैंने काम करने का प्रयास किया है दिन राद जुटा रहा हूँ आपके आसिरवाद से बहुत लक्ष हासिल हुए है और जो बाकी है उनको भी आपके ही सहयोग से पूरा करने वाला हूँ साथियों इस जगर के साथ बिर्बल का नाम जुड़ा है बिर्बल की खिचड़ी के बारे में देश का बच्चा बच्चा जानता है कॉंग्रेस अपने महा मिलावटियों के साथ मिलकर ऐसी ही खिचड़ी पकाने की फिराक में थी लेकिन तीन चरणों के मतदान के बाद उसको समझा गया है कि वहुँ स्वार्थ के चूले में अब ताप नहीं है इसलिए जो स्वार्थ की राजनितिक रोटियां सेखते थे उनकी न दाल गलने वाली है न खिचड़ी पकने वाली है अब देश का हर चौकिदार जाग चुका है और नए भारत के सपने के साथ आगे बढ़ रहा है डेश ने मजबूर और कमजोर सरकार बनाने के सारे मनसूमों पर पानी फेर दिया है विशेश तोर पर वो युवा बेटे बेटी जो पहली बार लोकसभा चुनाओं में अपना वूट डाल रहे है ये हमारे नवजवान बीसवी सदी की सोच के साथ चलने को तैयार नहीं है ये हमारे नवजवान 21 सदी के सपनों को साकार करने वाला भारत चाहते हैं भाई और बहनों कॉंग्रेस किस तरह आपको दोखा देती है उसका उदाहरा मैं यही मद्ध प्रदेश से देना चाहता हूँ आज मद्ध प्रदेश में बिजली की स्थिती क्या है कॉंग्रेस का वादा था कि बिजली का बिल कम करने का और इसका तरीका उसने निकाला कि आप लोकों के घर में बिजली की सप्लाई ही कम कर दी जितनी सिवराज जी के समय में बिजली मिलती थी उसे हाफ बिजली देकर कॉंग्रेस सरकार आपका बिजली बिल कम करने की फ़र्मिला पर चल रही है ये दोका नहीं है तो क्या है भाई ये बेमानी नहीं है तो क्या है क्या जंता के साथ ऐसा खेल खेलते हैं साथियों सीधी सही ये पूरा छेत्र तो पावर हब रहा है पावर हब बिजली के बड़े बड़े प्रोजेक यहां पर है बलकि आपका ये चौकेदार जो सौर उर्जा पर काम कर रहा है पूरी दुनिया में सौर उर्जा के लिए हम जो अभियान चला रहे है उसका एक एहम सेंटर हमारा ये पूरा खेत्र होने वाला है कॉंग्रेस और उसके महा मिलावटियों को अगर गलती से दिल्ली में भी मोका मिल गया तो क्या हाल होगा इसका अंदाजा आप लगा सकते हैं कभी कभी ट्रेलर देखकर के पता चलता है कि फिल्म कैसी होगी यह मद्यप्रदेश कॉंग्रेस कल्चर का ट्रेलर दिखा रहा है छे महिने में जो पाप उन्हें ने शुरू किया है राजस्तान मद्यप्रदेश 36 गर अभी तो वोट मिला है पता है सामने लोगसवा का चुनाव है उसके बावजुद भी वो अपनी आदत से निकल नहीं पा रहे हैं और उसका जो ट्रेलर देखकर के काप उड़ता है मन के ऐसे लोग सतर साल दिल्ली को कितना बरबात कर दिया है इन लोगों ने बाई और बैनों कॉंग्रेस की दोखा बाजी का एक और सभीत है कर्ज माफी का जूठा वादा यहां जो किसान है जरा मैं इन किसान बाईयों से पूछना चाहता हूँ क्या उनका कर्ज माफ हुआ क्या जोर जे बताईये कर्ज माफ हुआ क्या लेकिन देश भर में यह गुम भुगुम गुम के कह रहे है भाईयों बहनों अइतना जूठ बोलने की इनकी आदर इतनी की ताकत मैं तो हैरान हूं जी इतना बड़ा वादा किया था पुरा नहीं किया और मैं पहे भी पूछना चाहता हूं एक कर्ज माफ ही किसके लिए लाते हैं कोई आदिवासी किसान क्या उसको कभी कर्ज मिलता है वो कभी कर्ज लेता है किसी दलिद किसान को कर्ज मिलता है वो कभी कर्ज लेता है ये उनके मुठी भर्यो यार दोस्त है हैं वही कर्ज लेते हैं और हर दस साल के बाद उनीका कर्ज माप होता है गरीब किसान को कुछ नहीं मिलता है आज देश के हर किसान को आपकी यह आवाज सुनकर समझ आ गया होगा कि कॉंग्रेस पर भरोसा का मतलब क्या होता है भाई और बेहनों कर्ज माफी तो दूर कॉंग्रेस की इस तरह गरीब बच्चों के मुझ से निवाला चीन रही है निवाला मैं उसके लिए भी आपको बताना चाहता हूँ कि साथियों बढ्रदेश के आदिवासी बच्चों के लिए प्रसूता माताओं के लिए गरीब माताओं बच्चों के लिए भारत सरकार पोशक आहार के लिए ये चोकिधार की सरकार दिल्ली से पैसे भेचती है ताकि जो प्रसूता माता है उसको प्रसूता के समय नौ महिने अच्छा खाना मिले उसका शरीर ताकतवर हो ताकि उसके गर्व में जो बच्चा है वो भी तंदुरस्त हो और देश को तंदुरस्त बेटा बेटी मिले लेकिन भाई यो बैनो भालत सरकार ने चौकिदार ने जो पैसा भेजा और यह ऐसे लोग है ऐसे लोग है कि चौकिदार के रहते हुए भी चोरी करने की हिम्मत कर गए और उसने इस पैसे से तुग्लक रोड चुनावी गोटाला कर दिया है पूरे देश ने टीवी पर देखा है कि कैसे मध्य प्रदेश के बारे में बाते आ रही हैं बोरे भर भर के नोटे मिली है आपको पता है यह तुग्लक रोड कहां है यह दिल्ली में तुग्लक रोड है और इस तुग्लक रोड पर कॉंग्रेस के एक बहुत बड़े नेता का बंगलो है आपका पैसा गरीब के निवाले का पैसा प्रसूता माता के पोशन का पैसा यह चोरी करकर के वहां पहुंचाते थे भाईयो बंदल के बंदल जाते थे और यही पैसे नामदार के प्रचार में लगा दिया गया सात्यों और मजा है उनके जो चेले चपाटे हैं वो मोदी को पूछते हैं कि मोदी तुम विरोधी दल वालों के यहां रेड क्यों करते हो एक तो यह रेड मोदी करता नहीं है वो तो डिपार्टमेंट डिपार्टमेंट का काम करता है लेकिन मुद्दा यह नहीं है कि रेड भाजपा के यहां हुई कि कॉंग्रेस का यहां हुई मुद्दा यह है इतना सारा माल कहां से निकला क्यों निकला लेकिन उस मुद्दे की चर्चा नहीं करते हैं इनके चेले चरशा यह करते है कि कोउने वालो के यह रिड क्यों भाइव बैनों रहले में है जो Sao टिकेट लेकर करके जाता है उसको कोई पकड़ता है क्या कोई पकड़ता है क्या बिना टिकेट जायएगा उसी पकड़ेगा ना जो चोरी करेगा वोई पकड़ा जाएगा जो चोरी ने करेगा कौन पकड़ेगा उसको चोरी पर सिना जोरी हम को क्यों पकड़ा हम तो कॉंग्रेस के हैं हम तो नेता है हम तो मुख्यमंत्री के रिष्टेदार है अरे देश का कानुन हर एक के लिए समान होत कि सब के लिए कानुन समान होना चाहिए कि साथियों यही कॉंग्रेस का सच है गडीब और किसान के नाम पर गोशनाय करती है योजनाय बनाती है और उसी पैसे में गोटाला करती रहती है दिल्ली से लेकर भोपाल तक कॉंग्रेस में ब्रश्टा चार ही शिष्टा चार है लेकिन आपका ये चौकिदार चौकनना है नामदार हो या उनके राग दबाई कोई नहीं बचेगा साथियों कॉंग्रेस कैसे काम करती है इसका एक उदारान रीवा और सेंगरोली के बीच रेल लाइन के काम का भी है जितने दिन केंद्र में कॉंग्रेस की सरकार रही ये योजना धूल फाकती रही इसे शुरू करवाने का काम हमारी सरकार ने किया है साथियों देश के लोगों का जीवन सुद्रे गरीबी कम हो किसान की दिक्कते कम हो एक कॉंग्रेस कभी नहीं चाहती कॉंग्रेस ने कर्ज माफी तो नहीं की मोदी सरकार जो आपके खाते में किसानों के खाते में पैसा जमा करना चाहती है उसको भी इसको भी ये ब्रश्ट सरकार रोक रही है यहां MP के 84 लाद किसान परिवारों के खाते में PM किसान योजना का पैसा अब तक पहुंच जाना चाहिए था उनके खाते में जमा होना चाहिए था देज भर में करोरों किसानों का हो चुका है लेकिन मद्द प्रदेश के किसानों को ये लाब नहीं पहुंचा है क्यों? क्योंकि जो यहां ब्रश्ट सरकार है वो ऐसी निकम्मा काम कर रही है ऐसा निकम्मा काम कर रही है कि अभी तक हमें किसानों की लिस्ट नहीं दे रहें, सूची नहीं दे रहें उनको डर लग रहा है कि सूची देंगे, बैंक एकाउंट देंगे और मोदी सीधा पैसा देगा, तो इक किसानों के सामने इनकी पूल खुल जाएगी मुख्यमंत्री जी, मैं जानता हूँ, आप बहुत बीजी है, मैं जानता हूँ चुनाओ के बाद, आपके लिए स्विजर लेंड जाना जरूरी था, आप बहुत बीजी है बेटे को सेंट करना है, उसमें आपको बहुत काम है, आप बीजी है, आपके पीए पीए जो रहे है उनके घर नोटे के बोरे बच्चे निकले उनको बचाना है, इसलिए आप बहुत बीजी है लेकिन किसी और को अफसर को दे दो उनको बोलो कि में मोदी जी लिष्ट माँग रहे दे दो किसानों को पैसा मिल जाएगा नहीं करेंगे लेकिन आप आँ स्वस्तर रहे जब इस बार मत्य प्रदेश से आप भारतिय जनता पार्टी को सब की सब सीटे जिता करके देंगे अब लेगा और यह किसानों के बविश्य पर ताला लगाने वाली जो तोली है उनका दिमाग ठिकाने आ जाएगा तब वो किसानों के नाम हमको बेजेंगे उलाइन में आ जाएंगे बाई और बहनों किसानों को सीधी मदद के अलावा हम सीचाई और बंडारन की भी एक आने वाले पांच वर्षों में गराम बंडारन योजना बनाने वाले हैं ताके गाउं के पास ही बंडारन की उचीश्ति भवस्ता किसान को मिले इसी तरह आदिवासी परिवार जो वन उपज इकटा करते हैं उनकी अच्छी कीमत मिले इसके लिए अनेक प्रयास किये जा रहे हैं जैसे समर्थन मुल्य के दाइरे में अब पचास ऐसी वन उपजों को लाया गया है वन उपज से शर्बत जैम चट्नी आचार जैसी अनेक चीजे बन सके दवाईयों में काम आए आहिरुवेट के लिए मदद रुप हो ऐसी हर चीज़ का अच्छे से अच्छे मार्केटिंग हो इसके लिए विशेश बन धन केंद्र बनाया जा रहा है यानि बन धन केंद्र से कमाई होगी और जन धन खातों में पैसा जमा होगा जन धन से बन धन तक आदिवासी बहन भाईयों की पूरी चिंता ये चौकिदार कर रहा है साथियों हमारे गाहो या शहर देश के विकास में एक बहुत बड़ी भागिदारी हमारी बहन बेटियों की है बिद्ल छेत्र तो महिला स्वावलंबन और ससक्ति करण के लिए जाना जाता है पशुपालन हो मुर्गी पालन हो इसमें भी बहुत बड़ी भूमी का बहनों की है आपको पशुदन से जुड़े काम के लिए पैसे की दिक्कत ना आये इसलिए इस चोकिदार ने पशुपालकों के लिए भी किसान क्रेडिट कार्ड की स्विदा दे दी है स्वाव लंबन से ससक्ति करण के जिस सोच के साथ हम आगे बढ़ रहे हैं उसको हमारी बहने तेजी से पूरा कर रही है भाई और बहनों दिन दयाल उपाद्याय राष्ट्रिय ग्रामिन आजीविका मिशन का लाब मद्द प्रदेश के देश के गाउं गाउं में आज दिखने को मिल रहा है और इसके लिए मैं सिवराज जी ने जो सरकार चलाई उस समय जो काम किया उसका अभिनंदन करता हूं को बढ़ाई देता हूं इसके तहत देश के करोडों बहने देश से गरीबी हटाने में अहम भुमी का निभा रही है मैं स्वयम सहायता समू से जुड़ी बहनों को भारत सरकार द्वारा शुरू की गई एक नई व्यवस्ता का बारे मैं भी बताना चाहता हूं हमने जेम जी इएम ये गवर्मेंट इमार्केट प्लेस नाम से एक सुविदा विक्सित की है इसके माध्यम से आप अपने सामान को केंदर सरकार को सीधे बेच सकती है ऐसी ही आसान व्यवस्ताएं इस चौकिदार ने बनाई है जो पहले कोई सोचता भी नहीं था भाई और बेहनों आपका ये चौकिदार महिला ससकती करण के लिए पूरी तरह से समर्पी था है जन्म से लेकर जीवन के हर चरण में बेटियों और बेहनों की रक्षा, सुरक्षा और ससकती करण के लिए तमाम योजनाएं आज चल रही है प्रसूता माता के पोशन के लिए छे हजार रुपिये की सीधी मदाद, अस्पतालों में सुरक्षित मात्रुत्व सुनिश्चित कराने की योजना मुप्त में टिका करण का अभियान, बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ अभियान स्कूल और घर में सुचाले की सुविदा, माता और बेहनों को मुप्त में गैस कनेक्षन, गरीबों को मिल रहे गर और उसका माली के नाहाक, माता और बेहनों के नाम पर ऐसी अनेक योजनाएं, जो बेटीों को ध्यान में रखते हुए, भी बनाई गई है इतना ही नहीं, आपके इस चौकिदार ने पहली बार बलातकार जैसे जदन्य अपरात के लिए फासी की सजा का प्रावधान भी किया है साथियों, इस चौकिदार को बारत की बेटियों पर पूरा विस्वास है इसलिए पहली बार देश की रक्षा सुरक्षा के अग्रीम मोर्चे पर बेटियों को तैनाद करने का पैसला लिया गया है पहली बार महिला फाइटर पाइलोटों ने देश की ताकत बढ़ाई है और इसमें भी मेरे रिवा की बेटी मद्द प्रदेश की बेटी उसने भी देश का नाम रोशन किया है भाइव और बहनों राष्टर रक्षा के लिए लड़ना राष्टर रक्षा के लिए समर्पित होना सम्मान की बात है लेकिन कॉंग्रेस के समर्थन से सरकार चला रहे एक मुख्यमंत्री ये सुन करके आप चोग जाओगे मुझे मालूम नहीं है नई सरकार बनने के बाद मिडिया वाले कुछ लिख पाते हैं कि नहीं लिख पाते हैं मुझे पता नहीं है उनकी तकलिप हो सकती है क्योंकि उनका नेचर ही ऐसा है इसलिए साहिए ये बात न भी शपी हो आगे भी शपे की नहीं कि मुझे भरोसा नहीं है लेकिन मैं बता देता हूँ करना टका में एक मुख्यमंत्री जो सरकार कॉंग्रिस तलाती है उस मुख्यमंत्री ने एक गंबीर प्रकार का बयान दिया और नहीं वो माफी मांग रहे हैं नहीं कॉंग्रिस पार्टी माफी मांग रही हैं न कॉंग्रिस के नामदार माफी मांग रहे हैं नहीं उनके चेले चपाटे कॉंग्रिस को सवाल पूछ रहे हैं क्या पाप की आए मैं बताओं बताओं याद रखोगे कॉंग्रेस का जबाब मांगोगे हर कॉंग्रेसी का जबाब मांगोगे ये करनाट की कॉंग्रेस जो चरकार चला रही है उसके मुख्यमंत्री ने कहा कि सेना में जो जबाब जाते हैं बे भूके मरते हैं दो टाइम खाने के लिए रोटी का पैसा नहीं है इसलिए वो सेना में जाते हैं मुझे बताइए भाई ये बहनो ये हमारी देश की सेना का अपमान है कि नहीं वीर जवानों का अपमान है कि नहीं उन वीर माताओं का अपमान है कि नहीं जिन्हों ने वीर बेटों को जन्म दिया उन मां का अपमान है कि नहीं है क्या जान हथेली पर ले करके दिश्मनों की छाती पर गोलिया दागने के लिए मा के पैर छुकर करके जो सीमा पर जाता है युनिपॉम पहन करके दिन रात डूटी करता है उसकी आँखें दिन रात दुश्मन को तलासती रहती है क्या ये भूका मर रहा है इसले कर रहा है पेटकी खाते लिए जना में जाते हैं अरे वो रोटी खानी है तो पत्थर पे लास मार करके रोटी कमा सकता है वो तो गोली खाने के लिए जाता है मा भारती के लिए जाता है हमारी रक्षा करने के लिए भारत मा की रक्षा के लिए जान की बाजी लगाने वाले जबानों का ये अप्मान, ये अप्मान मत्य प्रदेश सहन कर सकता है? आप सहन कर सकते हैं? तो इसका जवाब मांगेगे कि नहीं मांगेगे? उनको सजा करेंगे कि नहीं करेंगे? भायों बेहनों, ये चुनाव मोका है देश के इस प्रकार से अप्मानित करने वालों को सजा करने का है साथ यो इसी सोच का परणाम है कि कॉंग्रेस के राज में आतंगवादी देश में मौत का खूरा खेलते रहे और पाकिस्तान उपर से नाचता रहा हमारी मजाक उड़ाता रहा लेकिन भाई बहनो यह नया हिंदुस्तान है अम हिंदुस्तान यह सहन नहीं करेगा करना चाहिए क्या यह आतंगवादियों का जुन सहना चाहिए क्या आतंगवादी मर्जी पड़े वहां गुली चला दे चलाने देने चाहिए क्या बं तो फोड फोर्दे देने चाहिए क्या भाई ये भनों कि अब आतंगवादियों को पता है कि अब अगर गलती की तो ये मोदी है पाताल से भी आतंगवादियों को खोड़ेगा और फिर गर्में गुश करके मारेगा आप बताईए आतंगवाद खत्म होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए आतंगवाद को जड़ मुल से यहां से उखाड़ फैकना चाहिए नहीं फैकना चाहिए जो कॉंगरेस कहती है कि कश्मीर से सेना को हटा देंगे जवानों को मिला विशेश अधिकार हटा देंगे देश द्रो का कानूर हटा देंगे क्या ऐसी कॉंगरेस आतंगवाद खत्म कर सकती है क्या कर सकती है क्या भाई और बेहनों आप मुझे पताइए आज हमारे देश में प्रदान मंत्री बनने के लिए एक बहुत बड़ी लंबी कतार खड़ी है जैसे राशनकार लेके लोग खड़े रहते हैं न ये प्रदान मंत्री की कुर्शी लेने के लिए लंबी कतार है करना तका में जो आठ स्थ लड़ रहे हैं आठ वो भी कहते हैं व प्रदान मंत्री बन शकते हैं कि इस में से कोई 20 शीट लडने वाला कहता है प्रदान मंत्री बनना चाहता है को चालिस सीट वाला कहता है प्रधान मंत्री बनना चाहता है और सब टेलर के यहां कपड़े तैयार करकर के बैठे है जाकिट बनवा बनवा करके रेडी रखा है आप बंजे बताइए यह जितने चेहरे हैं देश भण में जिनके दिमाग में बढ़ा है कि देश की जनता उनक को प्रधान मंत्री बनाएगी ठीक है सपने रखने के लिए कौन बना करेगा बैए लेकिन मैं आपको पूसता हूं यह जितने भी चेहरे हैं जितने भी लोग प्रधान मंत्री बनने का सपना देख रहे हैं उस में से आतंगवाद को कौन खतम कर सकता है ऐसा नहीं यह मुझे खुश करने के लिए बोलेंगे नहीं चलेगा यह मिडिया वालों को खुश करने के लिए नहीं बोलना चाहिए कुछ मिडिया वालों को दुखी करने के लिए भी नहीं बोलना चाहिए यह कॉंगेस वालों की निन खिराब करने के लिए भी नहीं बोलना चाहिए सच बोलना है जो आपके दिल से आवाज है वो निकलनी चाहिए मोधी को अच्छा लगे बुरा लगे मुझे बताइए आतंगवाद को कौन खतम कर सकता है आपको पुरा फरोसा है यह मोधी कर सकता है भाई यो बेहनों अकेला मोधी कुछ नहीं कर सकता आतंगवाद को खतम करेगा आपका एक वोट आपके वोट की ताकत है कमल के निशान पे बटन दबाओगे तब विश्वास करो कि आप आतंगवाद को मारने की तैयारी कर रहे हो इस बार कमल पे बटन पे निशान पे दबाना यह सिरम मतदान नहीं है यह आतंगवादियों का सफाया का संकल्प है भाई यह बेनों यह चुनाओं में आप कमल के निशान पर बटन दबाओगे तो आप विश्वास रखिए कि आपका वोट सीधा सीधा मोदी के खाते में जाएगा आपका वोट मोदी के लिए है आपको वोट मोदी के लिए देना है एक चौकिदार के लिए देना है आप चाहते हैं चौकिदार मजबुत बने तो मेरे साथ एक संकल पकरेंगे दोनों मुट्टी बन करके पूरी ताकत से बोलेंगे इधर वाले भी बोलेंगे उधर वाले भी बोलेंगे माताए बेहने भी बोलेंगी ये पीछे दूर दूर रोख खड़ें वो भी बोलेंगे आपको बोलना है चौकिदार क्या बोलना है क्या बोलना है तो मैं बुलवाता हूँ गाव गाव है गाव गाव है शहर शहर है बच्चा बच्चा बड़े बुजुर्ग भी माता बहने घर गर में हैं खेत खलिहान में बाग बगान में देश के अंदर सीमा पर भी डॉक्तर इंजीनियर सिक्षक प्रवेजर लेखक पत्रगार कलाकार भी किसान कामगार दुकानदार भी वकील व्यपारी चात्र जाताए पूरा हिंदुस्तान भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद किसान की बाताई टित बगाद भी जाई भारत में पॉक्तर भी जाँ पारत में दुझस्ताव भी भारत भी कर दो कर दो पे दो आए भान दो झाल को आए हुआ है तो आए है